और बोल दे किस्मत को, और बोल दे किस्मत को। जय हिंद। आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे और आप अपनी तैयारी पूरी ईमानदारी के साथ कर रहे होंगे। जो सेल चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे उसके कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ लिया था, सेल का हम लोग कॉन्सेप्ट देख लिए थे। और उसके बाद आज हम लोग क्या करेंगे, आज से सेल का जितने भी ऑब्जेक्टिव सवाल बनते हैं उनको हम लोग सॉल्व करेंगे। तो आप हमारे साथ जल्दी से जल्दी जुड़ जाइए, अपना नोटबुक निकालिए और अपने हाथों में कलम पकड़ लीजिए, क्योंकि कहते हैं कि अपनी मंजिल को छोड़कर जिया तो क्या जिया, अपनी मंजिल को छोड़कर जिया तो क्या जिया, दम है तो उसे पा के दिखा और लिख दे स्याही से अपनी कामयाबी की कहानी और बोल दे किस्मत को, और बोल दे किस्मत को कि दम है तो उसे मिटा के दिखा। तो चलिए दोस्तों हम लोग स्टार्ट करते हैं सेल चैप्टर का जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न है उनको हम लोग बारी बारी से उनका हल करेंगे और ये इससे इससे एक भी सवाल परीक्षा में नहीं छूटेगा। ये SS Classes का वादा है और फिर हम आपसे वादा करते हैं कि आप हमारे साथ बने रहें, हम आपको एक भी क्वेश्चन गलत होने नहीं देंगे परीक्षा में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, आप हमारे साथ बने रहें। देखिए हम लोग ने सेल का हम लोग ऑब्जेक्टिव आज करेंगे। ये जो सबसे पहला हम लोग प्रश्न लेते हैं, सबसे पहला प्रश्न जो है कि जीवन की मौलिक इकाई क्या है, जीवन की मौलिक इकाई क्या है। तो हम लोग देखे थे कि कोई भी जो जीव है उसकी जो जो रचना है वो उसका जो निर्माण होता है वह कोशिका से होता है। किसी भी जीव का निर्माण किससे होता है, कोशिका से होता है। तो जीवों की मौलिक इकाई मतलब मूल कण क्या है किसी भी जीवों के निर्माण के लिए, जैसे घर बनाते हैं हम लोग घर, तो घर बनाने के लिए हम लोग को सबसे छोटा इकाई ईंटा की जरूरत पड़ती है। उसी तरह से हम लोग का जो शरीर बनता है उसके लिए हम लोगों को कोशिका की जरूरत पड़ता है। तो चलिए पहला का आंसर हो गया जीवन की मौलिक इकाई। जीवन की मौलिक इकाई क्या है, तो इसका आंसर हो जाएगा कोशिका। जीवन की मौलिक इकाई क्या हो जाएगा, कोशिका हो जाएगा। देखिए उत्तक इसलिए नहीं होगा क्योंकि कोशिकाओं से मिलकर उत्तक का निर्माण होता है। कोशिकाओं को आगे हम लोग जोड़ेंगे तो उससे हम लोग का उत्तक का निर्माण होगा। और ये न्यूरॉन क्या है, तो न्यूरॉन भी एक तरह का हम लोग का शरीर में पाया जाने वाला, ये मस्तिष्क में पाया जाता है न्यूरॉन। जहाँ हम बताए थे कि न्यूरॉन में ग्लियल सेल पाया जाता है और यही ग्लियल सेल क्या करता है, कोशिका का विभाजन करता है। बाद बाकी जितना भी नाइन्टी परसेंट जो अलग से सेल पाया जाता है जिसका कोशिका विभाजन नहीं होता है। और हम ये भी बताए थे कि अगर मस्तिष्क में गंभीर चोट लग जाए तो आदमी पागल जैसा करने लगता है, मतलब उसका न्यूरॉन जो है उसका विभाजन नहीं हो पाता है। और देखिए इसका आंसर हो गया जीवन की मौलिक इकाई क्या है, कोशिका। जीवन की मौलिक इकाई कोशिका। चलिए हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीवों की मूलभूत, जीवों की मूलभूत संरचनात्मक और क्रियात्मक इकाई क्या है। इसका मतलब हो गया कि कोशिका जो है जीवों की सबसे मतलब मूलभूत मतलब जरूरी चीज है। किसी भी शरीर के निर्माण के लिए कोशिका सबसे जरूरी चीज है। और क्रियात्मक इकाई कहने का मतलब है कोशिका हर काम को स्वतः कर सकता है, क्योंकि उसके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी काय, राजधानी, वैक्यूल्स, न्यूक्लियस, इस तरह से बहुत सारा अंग पाया जाता है, राइबोसोम, लाइसोसोम, इस तरह का अंग पाया जाता है। इसलिए कोशिका को हम लोग एक क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं। तो इसका भी आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा कोशिका। इसका आंसर क्या हो जाएगा, कोशिका। देखिए उत्तक क्या है, कोशिकाओं से मिलकर उत्तक का निर्माण होता है। कोशिकाओं से मिलकर उत्तक का निर्माण होता है। उत्तक से हमारा अंग बनता है, उत्तक से उत्तक से अंग बनता है और अंग को मिला देंगे तो एक अंग का एक सिस्टम बन जाता है, ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम के बाद हम लोग का शरीर का निर्माण होता है। तो चलिए दूसरा का आंसर हो गया कोशिका। दूसरा का आंसर क्या हो गया? कोशिका। अब हम लोग तीसरा देखते हैं। हम लोग अब क्या करते हैं, तीसरा क्वेश्चन देखते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो हम बताए थे जब हम लोग कॉन्सेप्ट का क्लास कर रहे थे, यदि हम, यदि आप सब पिछला वीडियो नहीं देखे हैं कोशिका कॉन्सेप्ट का तो कृपया करके उस वीडियो को पहले देख लें, क्योंकि उसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आपको सारा प्रश्न जो है अच्छा से समझ में आएगा। तो देखिए कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं, तो इसका अंदर आंसर हो जाएगा साइटोलॉजी। इसका आंसर क्या हो जाएगा? साइटोलॉजी। कोशिका के अध्ययन को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी। क्यों साइटोलॉजी? देखिए कोशिका को अंग्रेजी में सेल कहते हैं और उसका बायोलॉजिकल नेम होता है साइटो, और उसका अध्ययन करने वालों को हम लोग बोलते हैं साइटोलॉजी। तो इसीलिए इसका आंसर हो जाएगा साइटोलॉजी। अब बात है कि हिस्टोलॉजी क्या है। हिस्टोलॉजी तो देखिए हिस्टोलॉजी जो है ऊतकों का अध्ययन है, ऊतक का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। इसको आप नोट करके रखिएगा, हो सकता है कि आगे किसी भी प्रश्न में इस तरह का प्रश्न आ जाए, एग्जाम में आपको इस तरह से दे दे कि हिस्टोलॉजी का अध्ययन क्या कहलाता है, तो आपको बताना है कि ऊतक का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है, ऊतक का अध्ययन हिस्टोलॉजी कहलाता है। देखिए डर्मेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी, डर्मेटोलॉजी जो है मेडिकल साइंस से संबंधित है। इससे हम लोग त्वचा का अध्ययन करते हैं, नाखून बाल ये सब, नाखून बाल मस्तिष्क का अध्ययन करते हैं। ये सामान्यतः त्वचा से संबंधित है। डर्मेटोलॉजी किससे संबंधित है? त्वचा से। अब देखिए ऑर्निथोलॉजी, ऑर्निथोलॉजी जो है पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है, पक्षियों के अध्ययन से संबंधित है। तो कोशिका के अध्ययन, कोशिका के अध्ययन की बात है तो हम लोग लिखेंगे साइटोलॉजी। अब अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं कि कोशिका के विज्ञान, कोशिका विज्ञान के जनक कहे जाते हैं। कोशिका विज्ञान के जनक, कोशिका विज्ञान के जनक किसे कहा जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा रॉबर्ट हुक। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Robert Hooke. इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Robert Hooke. Robert Hooke इसलिए हो जाएगा क्योंकि सबसे पहले कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक ने किया था, और उन्होंने इसकी खोज के लिए कॉर्क एक पेड़ होता है उसकी छाल को उन्होंने सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा था और इसे उन्होंने कोशिका नाम दिया था। इसलिए हम लोग कहते हैं कि कोशिका के विज्ञान के जनक कौन है? Robert Hooke. अब ये रॉबर्ट कोच का बात आ गया, रॉबर्ट कोच, तो यहाँ समझना भी चाहिए कि रॉबर्ट कोच क्या है। आखिर क्वेश्चन अगर चेंज हो जाए तो हम लोग कैसे बनाएंगे। तो ये जो रॉबर्ट कोच है इन्होंने ट्यूबरकुलोसिस यानी टीबी का, टीबी जो फैलता है जिस जीवाणु से, उससे संबंधित इन्होंने अध्ययन किया था। रॉबर्ट कोच टीबी किससे संबंधित है? रॉबर्ट कोच किससे संबंधित है? टीबी फैलने वाले जो वायरस जीवाणु होते हैं उनसे संबंधित है। ये रॉबर्ट ब्राउन क्या किया था? तो रॉबर्ट ब्राउन केंद्रक की खोज किया था। हमारे कोशिका के अंदर जो केंद्रक होता है उसकी खोज कौन किया था? रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। अब हम लोग अगला नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कोशिका की खोज किसने किया? तो आप, हम आपको पहले बता दें कि कोशिका की खोज है रॉबर्ट हुक ने किया था। उन्होंने कोर्क नामक पेड़ लिया, पेड़ का छाल लिया था, उसकी सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा तो उसे मधुमक्खी की छत्ता जैसा दिखाई दिया, और वो जो छत्ता था वो एक कमरे की भांति था, छोटा छोटा कमरे की भांति था। इसलिए हम लोग कह सकते हैं कि कोशिका की खोज किसने किया? तो रॉबर्ट हुक ने किया। कोशिका की खोज किसने किया? रॉबर्ट हुक ने किया। कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया। देखिए सभी जीव डैश, सभी जीव डैश के बने होते हैं, मतलब सभी जीव किससे बने होते हैं? जैसे हमने बताया कि घर बनाने के लिए हम लोग को ईंटा की जरूरत पड़ती है, उसी तरह से हम लोग का जो मानव शरीर है उस शरीर की संरचना के लिए, शरीर की बनावट के लिए सबसे छोटी चीज़, सबसे यूनिट चीज़ जो है वो हम लोग का कोशिका है। इसलिए इसका भी आंसर हो जाएगा कोशिका, इसका आंसर हो जाएगा कोशिका।
देखिए, उत्तक इसलिए नहीं होगा क्योंकि उत्तक का निर्माण कोशिकाओं से होता है, अंग इसलिए नहीं होगा क्योंकि अंग का निर्माण उत्तक से होता है, और अंग से बनता है हम लोग का ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम के बाद हम लोग का पूरा शरीर का निर्माण हो जाता है। देखिए, रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब किया? अगला प्रश्न है, रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब किया? रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब किया? तो देखिए, इसका सही आंसर होगा कि रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब किया था? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। तो चलिए हम लोग सोलह सौ पैंसठ कहाँ है? सोलह सौ पैंसठ यहाँ। रॉबर्ट हुक ने कोशिका की खोज कब किया था? सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में किया था। अब देखते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन कि रॉबर्ट हुक ने कोशिका को सबसे पहले डैश में देखा। तो रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले कोशिका को कहाँ देखा? जल में देखा कि दांत में देखा कि मिट्टी में देखा कि कॉर्क में देखा? यानी कि रॉबर्ट जो हुक था, रॉबर्ट हुक जो कोशिका को सबसे पहले उन्होंने क्या किया, उन्होंने कॉर्क पेड़ का जो छाल लिया था उसी में देखा था। कहाँ देखा था? कॉर्क पेड़ की छाल में। अब अगला क्वेश्चन है कि माइक्रोग्राफिया, माइक्रोग्राफिया एक पुस्तक है, माइक्रोग्राफिया एक पुस्तक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आपको एग्जाम में आ जाए कि माइक्रोग्राफिया पुस्तक के लेखक कौन थे, यानी कोशिका, कोशिका के संबंधित, कोशिका से संबंधित जो उन्होंने अध्ययन किया था वो माइक्रो, माइक्रोग्राफिया पुस्तक में लिखा था। तो माइक्रोग्राफिया पुस्तक के लेखक कौन है? तो रॉबर्ट हुक। माइक्रोग्राफिया पुस्तक के लेखक कौन है? Robert Hooke. इसका सही आंसर हो जाएगा रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक। आप देखिए ये रॉबर्ट ब्राउन क्या है? तो रॉबर्ट ब्राउन केंद्रक की खोज किया था। हम आपको पहले बताएं कि रॉबर्ट ब्राउन केंद्रक की खोज किया था। लुवेन हॉक क्या है? तो लुवेन हॉक जो है उन्होंने जीवित कोशिका की खोज किया था। लुवेन हॉक किसका खोज किया था? जीवित कोशिका की खोज किया था, इसलिए उसे जीव विज्ञान में, जीव विज्ञान का जो जीवाणु विज्ञान है उसका फादर कहा जाता है लुवेन हॉक को। आप देखिए स्लाइडेन और स्लाइडेन और जो स्वान है, स्लाइडेन और स्वान हम बताए थे कि इन्होंने सेल सिद्धांत दिया था, आ, सेल थ्योरी दिया था स्लाइडेन और स्वान। देखिए अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है कि कोशिका एक लेटिन शब्द से बना है जिसका अर्थ क्या होता है? लेटिन शब्द से बना है। कोशिका किससे बना है? लेटिन शब्द से। तो कोशिका लेटिन शब्द से बना है जिसका अर्थ क्या है? तो हमने बताया कि कोशिका की खोज रॉबर्ट हुक ने किया था। कॉर्क पेड़ लिया था, उसकी छाल को उन्होंने सूक्ष्मदर्शी की सहायता से देखा तो उसे मधुमक्खी की छत्ता जैसा दिखाई दिया, और वो जो छत्ता था उसमें एक कमरे की तरह संरचना था, कमरे की तरह, आ, मतलब उसका जो छत्ता था कमरे की तरह था और वह छोटा छोटा था, इसलिए कोशिका का जो, जो लेटिन शब्द है इसका अर्थ होता है छोटा कमरा। इसका अर्थ क्या होता है? छोटा कमरा। इसका अर्थ क्या होता है? छोटा कमरा। इस तरह से हम लोग का क्या हुआ, आज टेन क्वेश्चन क्लियर हो गया, टेन क्वेश्चन हम लोग आज बना लिए। इसी तरह से हम लोग क्या करेंगे नेक्स्ट वीडियो में इससे और भी बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चन लाएंगे कोशिका से, ताकि आपके एग्जाम में कोई भी प्रश्न छूटे नहीं। और इस तरह से कोशिका के जितने भी प्रश्न है इस तरह से SS Classes के द्वारा धुआं धुआं हो जाएगा और आपका सारा प्रश्न एग्जाम में बनेगा। तब तक के लिए सभी को एक बार फिर से जय हिंद।